नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कावेंद्र चौहान और आप देख रहे हैं Newz World India. शुरुआत करेंगे Uttarakhand बुलेटिन की। हरिद्वार में एक अप्रैल से शुरू होने जा रहे कुंभ मेले में इस बार टेंट और तंबू नहीं लगेंगे। मेला प्रशासन ने कोरोना की गाइडलाइन को देखते हुए यह कदम उठाया है, जिसके तहत मेला क्षेत्र में टेंट और तंबू नहीं लगाए जाएंगे। अखाड़े अपनी छावनी से ही कुंभ मेले में स्नान करेंगे। इस स्थिति में बैरागियों के तीनों अखाड़ों के सामने संकट खड़ा हो गया है, क्योंकि तीनों ही अखाड़े कुंभ मेला क्षेत्र में बैरागी कैंप में टेंट और तंबू लगाकर रहते थे और मेले में स्नान करते थे। आज बैरागी अखाड़ों के प्रतिनिधियों ने प्रेस वार्ता कर मेला प्रशासन से बैरागियों की छावनी के लिए प्लॉट आवंटित करने की मांग की है। श्री दिगंबर आणी के मेला प्रभारी बाबा हठयोगी ने कहा है कि बैरागी कैंप तीनों बैरागी अखाड़ों की छावनी है और हमेशा से यह हमारा पड़ाव होता रहा है। अगर मेला प्रशासन टेंट और तंबू नहीं लगने दे रहा है तो प्रशासन हमें टीन लगाने के लिए ही प्लाटों का आवंटन करे। उन्होंने कहा कि 27 फरवरी को माघ मेले की समाप्ति के बाद हमारे खालसे यहां पर आ जाएंगे। ऐसे में मेला प्रशासन के सामने उन्हें ठहराने की बड़ी चुनौती खड़ी हो जाएगी। लिहाजा मेला प्रशासन हमें जल्द से जल्द प्लॉट आवंटन करे। उन्होंने मेला प्रशासन पर बैरागी अखाड़ा की अपेक्षा करने का आरोप लगाया है।
देखिए, जो अभी तक बैरागियों को जो खाल से आते हैं, बैरागियों की छावनी पड़ती है, मैं आपको स्पष्ट बता देता हूं कि जिस तरह से दस अखाड़ों की अपनी अपनी यहाँ छावनियाँ हैं, तो हमारे तीन अणियों की भी ये बैरागी कैंप एक छावनी है। शासन इसको अन्यथा नहीं ले, क्योंकि सदियों से ये बैरागियों के नाम से चला आ रहा है, क्योंकि बैरागी कैंप के नाम से चला आ रहा है। बैरागी हमेशा से यहीं बसते चले आ रहे हैं, पढ़ते चले आए, ये बैरागियों का पड़ाव है। ऐसी स्थिति में हम लोगों को जिस तरह से छावनियों में टेंट भी लग रहे हैं, टीन के बाड़े भी हो रहे हैं, टीन के बाकी सेट भी पड़ रहे हैं, तो अगर कोरोना के हिसाब से देखा जाए और शासन प्रशासन अगर ये कहते हैं कि साहब टेंट नहीं लगेंगे, तो वो टेंट नहीं लगेंगे तो चलो हम टीन लगा के काम करेंगे भाई। उसके बावजूद भी अगर वो कहे कि टीन भी नहीं लगना है चाहिए और इस तरह से नहीं होना है, तो हम लोग तो त्यागी तपस्वी लोग हैं, धूनी तापने वाले हैं, पंचधूनी तपते हैं, धूप में बैठते हैं, हम तो छत्ता लगा के बैठने वाले हैं। तो ऐसा नहीं समझे कि बैरागी लोग मतलब ये नहीं है, आएंगे बैठेंगे करेंगे, लेकिन शासन से और प्रशासन से मेरी मांग है, प्रशासन शासन को लिखे कि जल्द से जल्द तहसीलदार के द्वारा हम लोगों का जो प्लाट अखाड़ों को दिए जाते हैं, आवंटन किया जाता है प्लाटों का, वो करे।
देश भर में बढ़ती महंगाई और तीन नए कृषि कानूनों के विरोध में Uttarakhand में प्रदेश अध्यक्ष प्रीतम सिंह के निर्देश पर प्रदेश भर में पदयात्रा संचालित की गई। राज्य के सभी ब्लॉक और जिला मुख्यालयों में आज समस्त कांग्रेसी जनों ने बढ़ती महंगाई और तीन नए कृषि कानूनों को वापस किए जाने की मांग को लेकर केंद्र सरकार के खिलाफ जमकर विरोध प्रदर्शन किया। इस दौरान उत्तराखंड महिला कांग्रेस की अध्यक्षा सरिता आर्य ने कांग्रेसी नेता पूर्व चेयरमैन रामबाबू मिश्रा के निवास पर पहुंचकर एक प्रेस वार्ता को आयोजित कर कहा कि भाजपा सरकार के शासन में रोजमर्रा की जरूरतों की वस्तुओं के दामों में बेतहाशा वृद्धि हो रही है, जिससे जनता बेहद परेशान है। उन्होंने कहा कि रसोई गैस सिलेंडर की कीमत आसमान छू रही है, जिससे गृहिणियों की रसोई का बजट गड़बड़ा गया है। इसी के साथ रोजाना बढ़ रहे पेट्रोल व डीजल के दामों पर चिंता व्यक्त करते हुए सरिता आर्य ने कहा कि रोजगार देने तथा जरूरी वस्तुओं की कीमतों में कमी के नाम पर लोगों को गुमराह कर सत्ता में आई भाजपा सरकार के राज में रसोई गैस तथा पेट्रोल व डीजल के दाम लगातार बढ़ रहे हैं। लोगों को रोजगार देने के बजाय भाजपा सरकार लोगों से उनके रोजगार छीनने में जुटी हुई है, जिससे जनता अपने आप को ठगा सा महसूस कर रही है और भाजपा को सत्ता से बाहर करना चाहती है। महिला कांग्रेस की प्रदेश अध्यक्षा सरिता आर्य ने तीन नए कृषि कानूनों को वापस लिए जाने की मांग करते हुए कहा कि केंद्र की मोदी सरकार को अन्नदाताओं की मांगे तुरंत मान लेनी चाहिए।
हमेशा से जनता के साथ जुड़ी है, हमेशा से जनता के हितों में कांग्रेस ने काम किया है और अभी भी करती आएगी। हम लोग इनसे कहना चाहते हैं कि आपने आपदा में जितने फंसे हुए लोग थे उनको सुरक्षित निकालिए। कांग्रेस कोई उसमें राजनीति नहीं कर रही। उनका एक ही मांग है कि भाई जो सुरक्ष जो बचे हुए हैं, जिनके परिवार में उनका बेटा है, उनकी बहुएं हैं, उनके कोई भी किन्हीं की कैजुअल्टी हो गई है तो उनको मांग कर रहे हैं कि उनको पैसा दिया जाए, उनके घरों में सुरक्षा की जाए, उनके घर घर बनाए जाए। कईयों के तो घर भी बह गए हैं वहाँ और बहुत ज़्यादा कैजुअल्टी हो गई। अभी भी उनके अंग मिल रहे हैं, आपको पता ही होगा, सुरंग को खोदा जा रहा है वहाँ। सुरंग में कभी किसी का हाथ मिल रहा है, कभी किसी का पैर मिल रहा है। तो हम उनको अपनी श्रद्धांजलि भी देते हैं कि, कि किसी के पति, किसी ने अपना पति खो दिया, किसी ने अपना बेटा खो दिया, मजदूर लोग थे वो लोग, तो बहुत ज़्यादा वहाँ नुकसान हो गया है। कांग्रेस हमेशा से जनता के हितों में देखिए रहती है और आगे भी रहेगी। जन।
पेट्रोल, डीजल व रसोई गैसों के दामों में हो रही बढ़ोतरी से आम जनता जहां परेशान है, तो वहीं आज कांग्रेसी कार्यकर्ताओं ने पौड़ी में जुलूस निकालकर अपना प्रदर्शन किया। प्रदर्शन के दौरान कांग्रेसी गाड़ियों को रस्सियों से खींचते हुए नजर आए। वहीं युवा कांग्रेस के जिला उपाध्यक्ष आशीष नेगी ने बताया कि महंगाई की मार केवल कांग्रेसियों पर ही नहीं बल्कि पूरा देश इस मार से जूझ रहा है। उन्होंने कहा कि आज महंगाई की स्थिति इतनी भयानक हो गई है कि आम जनता अपने घरों पर चूल्हा जलाने से कतराने लगी है। वहीं कांग्रेस प्रदेश उप सचिव सरिता नेगी ने कहा कि पेट्रोल, डीजल व रसोई गैस की कीमतों में दिन प्रतिदिन हो रही बढ़ोतरी से आम जनता परेशान है। इन चीजों की कीमतों में बढ़ोतरी होने से इसका सीधा असर मध्यम वर्ग के परिवारों पर पड़ रहा है। मध्यम वर्ग के लोगों को अपनी दैनिक दिनचर्या की चीजों को खरीदने में काफी परेशानियां हो रही हैं। उन्होंने कहा कि महंगाई के समय केंद्र व राज्य सरकार ने महंगाई पर लगाम लगाने का आश्वासन दिया था, लेकिन महंगाई पर अंकुश लगाने में केंद्र व राज्य सरकार पूरी तरह से फेल हो चुकी है। उन्होंने जल्द ही रसोई गैस, पेट्रोल, डीजल की कीमतों पर अंकुश लगाने की मांग की है। राजाजी टाइगर रिजर्व की बेरीवाड़ा रेंज में एक वनकर्मी को जंगली हाथी ने मौत के घाट उतार दिया। वनकर्मी की मौत से पूरे राजाजी टाइगर रिजर्व में हड़कंप मच गया। मृतक वनकर्मी का नाम गौरव है, जिसकी उम्र 32 वर्ष बताई जा रही है। आज दिन में गश्त के दौरान ये घटना हुई है। मामला Rajaji tiger reserve Beriwala range का है, जहां आज गश्त के दौरान वनकर्मियों को जंगली हाथी ने घेर लिया। इससे पहले कि वनकर्मी कुछ कर पाते, हाथी ने वनकर्मी गौरव कुमार को सूंड में उठाकर पटक दिया। उसके साथ वहां मौजूद अन्य तीन वनकर्मियों ने फायर कर हाथी को भगाने का प्रयास किया, लेकिन तब तक हाथी के हमले में गौरव गंभीर रूप से घायल हो चुका था। आनन फानन में साथी वनकर्मी उसे अस्पताल लेकर गए, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। वहीं घटना के बाद मृतक के परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। घटना की जानकारी मिलते ही राजाजी टाइगर रिजर्व के निदेशक डी के सिंह भी मौके पर पहुंचे और मृतक वनकर्मी के शव को पोस्टमार्टम के लिए जिला अस्पताल लेकर आए, जहां शव का पोस्टमार्टम किया गया।
ये हमारे बेरीवाड़ा रेंज में राजाजी टाइगर रिजर्व के उसमें ये गौरव कुमार है। ये स्टाफ के साथ रेगुलर गश्त में थे और वहाँ पे हाथी ने चेज किया इनको और इनको तुरंत वहाँ से स्टाफ द्वारा हॉस्पिटल लाया गया और यहाँ पहुँचते ही इनको डिक्लेयर कर दिया कि इनकी डेथ हो गई है। नहीं, ये पहली घटना है।
और और भी वनकर्मी भी थे साथ में।
हाँ, और तीन लोग थे साथ में, टोटल चार लोग थे
हाँ गश्त के दौरान।
गश्त के दौरान।
उन्होंने कैसे जान बचाई फिर?
वो भाग करके वो दूर से देखते रहे, चिल्लाते भी रहे। उन्होंने वो हवाई फायर भी किया, लेकिन वो तब तक वो कर चुका था। उसके बाद फायर से तो भाग गया वो, लेकिन तब तक उनको तो नुकसान पहुंचा चुका था।
हल्द्वानी के कटघरिया क्षेत्र में भाजपा प्रदेश अध्यक्ष वंशीधर भगत और मेयर योगेंद्र रौतेला ने गैस पाइपलाइन परियोजना का शिलान्यास किया है। 200 करोड़ रुपए की लागत से अंडरग्राउंड गैस पाइपलाइन का कार्य किया जाएगा। दो साल के अंदर इस कार्य को पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। इस कार्य के पूरा होने के बाद लोगों को पाइपलाइन के द्वारा सीधे उनके घर में गैस की सप्लाई हो सकेगी। बड़े महानगरों में यह योजना पहले ही शुरू हो चुकी थी, लेकिन नैनीताल जिले में अब तक ये परियोजना शुरू नहीं हो पाई, जिसकी अब शुरुआत हो गई है। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष वंशीधर भगत ने कहा कि इस योजना के पूरा होने से क्षेत्र के लोगों को काफी लाभ होगा। शिलान्यास कार्यक्रम में भाजपा के कई पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं के साथ ही स्थानीय लोग भी मौजूद रहे।
नहीं, दो साल के बाद, दो साल के बाद हल्द्वानी के प्रत्येक घर को हम रसोई गैस पाइपलाइन से देंगे। एक बहुत बड़ी सुविधा सरकार ने दी है। हम सरकार का धन्यवाद करते हैं और जो डॉक्टर जोगेंद्र पाल सिंह रौतेला जी को बधाई देते हैं कि उन्होंने बड़े परिश्रम के बाद इस कार्यक्रम को किया।
Uttarakhand संस्कृत विश्वविद्यालय में हर साल आयोजित होने वाली इंटरनेशनल योग कॉन्फ्रेंस का आगाज हुआ है। इंडियन एसोसिएशन ऑफ योगा और संस्कृत यूनिवर्सिटी की ओर से आयोजित दो दिवसीय योग कॉन्फ्रेंस में देश भर से योग के विद्वान और शोधार्थी पहुंच चुके हैं। कॉन्फ्रेंस में विश्वविद्यालय के छात्र छात्राओं ने योगाभ्यास किया और उच्च शिक्षा मंत्री धन सिंह रावत भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से कार्यक्रम से जुड़े। यूनिवर्सिटी के कुलपति प्रोफेसर देवी प्रसाद त्रिपाठी ने बताया कि यह कॉन्फ्रेंस हर साल आयोजित की जाती है। विभिन्न स्थानों से योग के विद्वान यहां पर पहुंच चुके हैं। ये सभी अपने व्याख्यान में अपने अपने अनुभवों को साझा करेंगे।
देखिए, ये जो कार्यक्रम है और इंडियन एसोसिएशन ऑफ योगा के तरफ से आयोजित किया गया है और इसके क्या क्या कार्यक्रम है आप इनके जनरल सेक्रेटरी से इस बात को पूछ लीजिएगा। और परंतु जो योग का जो यहाँ पर ये कार्यक्रम आयोजित किया गया है ये बहुत ही अच्छा कार्यक्रम है और इस कार्यक्रम में जो देश, पूरे देश से और जो विदेश से जो लोग आए हैं वो यहाँ पर आकर के अपने अनुभूतियों को और अपने जो उन्होंने रिसर्च किया है और जो उनके योग के फील्ड में जो उनके एक्सपीरियंस हैं और जो उन्होंने अपने लैब से शोध पत्रों के द्वारा जो यहाँ पर जो रहस्योद्घाटन किया है, उन रहस्योद्घाटन का वो यहाँ पर प्रदर्शन करेंगे और अपने शोध को बताएंगे कि उन्होंने क्या-क्या इसमें किया है।
तो newz Uttarakhand में फिलहाल इतना ही। आप देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहिएगा Newz World India के साथ। धन्यवाद।